Welcome to current Shiksha. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज इस वीडियो में हम इतिहास के स्रोत देखने वाले हैं। पिछले क्लास में भी हम लोगों ने इतिहास के स्रोत देखे थे और आज जो है इतिहास के स्रोत कंप्लीट हो जाएगा। इस, अगर आप लोग इसका पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर जो है आपको कंप्लीट जीके जो है आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। इससे पहले history, polity, geography, economics, science में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, वो सब जो है शॉर्ट नोट्स के माध्यम से रिवीजन कराई जा चुकी हैं। अभी Ancient history चल रही है और इसके बाद जो है मिडिवल हिस्ट्री चलने वाली है और मॉडर्न हिस्ट्री वो कंप्लीट हो चुकी है। आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। आइए शुरुआत करते हैं। पिछली क्लास में हम लोगों ने जो साहित्य के जो स्रोत थे वो देखा था। आज सबसे पहले विदेशी यात्री देखते हैं। तो विदेशी यात्रियों में सबसे पहले मेगस्थनीज है। मेगस्थनीज जो है सेल्यूकस निकेटर जो है इसके दरबार से आया हुआ था और ये राजदूत था सेल्यूकस निकेटर का। और जो है मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया हुआ था और इसने एक बुक लिखा था जिसका नाम है इंडिका, और ये एग्जाम में बहुत पूछी जाती है। इंडिका बुक मेगस्थनीज की है। इसमें जो है इसने बताया कि भारत में जो है दास प्रथा नहीं है और इसने कहा कि यहाँ का समाज जो है सात वर्गों में विभाजित है। इसके अलावा इसने बताया कि भारत में जो है अकाल नहीं पड़ता है, तो इसने बताया था, लेकिन अकाल तो भारत में पड़ता ही है। और दास प्रथा के बारे में पहले जो किसने नहीं किया है, तो ये ध्यान रखेंगे तीन पॉइंट्स। उसके बाद जो है नेक्स्ट है डाइमेकस। डाइमेकस जो है ये सीरिया का, सीरिया से आया हुआ था और ये जो है सीरिया के राजा एंटियोकस जो हैं इन्होंने इसको भेजा था डाइमेकस को, और ये आया हुआ था बिंदुसार के दरबार में, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है डायनोसियर। डायनोसियर जो है ये मिस्र से आया था और ये आया हुआ था सम्राट अशोक के दरबार में, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है अब चीनी यात्री जो तीन हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। फाहियान जो है चीन से आया हुआ है और ये आया था चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में, ध्यान रखिएगा। और इसकी बुक है, फाहियान की एक बुक है जिसका नाम है फुगोकी या फिर फुगोओजी, फुगोकी या फिर फुगुओजी जो है इसकी बुक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है वेनसांग। वेनसांग चीन से आया हुआ है और ये आया था हर्षवर्धन के दरबार में। वेनसांग को जो है यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। और इसका एक यात्रा वृतांत है सी यू की, एग्जाम में पूछा जाता है, और इसमें जो है बहत्तर देशों की यात्रा का वर्णन है। और इसका जो अध्ययन है वेनसांग जो है अध्ययन करने के लिए नालंदा विश्वविद्यालय में गया था और जब ये पढ़ रहा था तो उस समय वहाँ के आचार्य शीलभद्र थे, ध्यान रखिएगा। नालंदा विश्वविद्यालय भी चर्चा में भी रहा है क्योंकि इसको जो है दोबारा फिर से बनाया गया है। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना जो है कुमार गुप्त के द्वारा की गई थी, ध्यान रखिएगा। और वेनसांग ने जो है हर्षवर्धन को जो है यहाँ पर शिलादित्य कहा है, ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है इत्सिंग। इत्सिंग जो है ये भी चीन से आया हुआ था और इसकी एक बुक है बौद्ध भिक्षुओं की आत्मकथा, ध्यान रखिएगा। तो ये इत्सिंग की बुक है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पर कुछ जो है इतिहास के स्रोतों में जो मिडिवल के भी यहाँ पर कुछ हैं लोग आए हुए, उनको भी यहाँ पर कवर किया गया है। अल बरूनी, अल बरूनी जो है अरब देश से आया हुआ था, अरब देश उज्बेकिस्तान से आया था और ये जो है अल बरूनी जो है महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। इसकी बुक है, इंपॉर्टेंट है, किताब उल हिंद और इसका एक और नाम है तहकीत ए हिंद और ये जो है अरबी भाषा में लिखी गई है, ध्यान रखिएगा। और इस बुक में जो इसने है भारत में तालाबों का वर्णन किया है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है इबन बतूता। इबन बतूता मोरक्को से आया है, जहाँ से नोरा फतेही आई हैं। इबन बतूता मोरक्को से आया हुआ है और ये आया था मोहम्मद बिन तुगलक यानी कि एमबीटी के दरबार में आया था। इबन बतूता की बुक है रहेला, एग्जाम में बहुत पूछता है। नेक्स्ट है बारबोसा। बारबोसा पुर्तगाल से आया हुआ है और ये आया था कृष्णदेवराय के दरबार में। विजयनगर साम्राज्य में कृष्णदेवराय इंपॉर्टेंट राजा हैं। बारबोसा जो है पुर्तगाल से कृष्णदेवराय के दरबार में आया हुआ है। नेक्स्ट है मार्को पोलो। मार्को पोलो का जन्म जो है वेनिस इटली में हुआ है। मार्को पोलो इटली से आया हुआ है और ये आया था पांड्य वंश, यहाँ पर जो है कि काकतीय वंश में आया हुआ था, ध्यान रखिएगा। साउथ इंडिया में ये वंश है, काकतीय वंश पांड्य वंश में, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है निकोलस कोंटी, ये भी इटली से आया हुआ है और ये आया था विजयनगर साम्राज्य के यहाँ पर देवराय वन के टाइम पर, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है सुलेमान। सुलेमान जो है अरब यात्री है और ये आया हुआ था महिर भोज के दरबार में, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है निकोला मैनुकी। निकोला मैनुकी जो हैं वेनिस इटली से आए हुए हैं और ये आए थे औरंगजेब के दरबार में, ध्यान रखिएगा। अबलुक अब्दुल रज्जाक जो है फारस से आया था, विजयनगर साम्राज्य के में आया हुआ था देवराय द्वितीय के टाइम पर, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है अल मसूदी, अरबी से आया हुआ है और ये जो है प्रतिहार शासक महिपाल वन के टाइम पर आया हुआ था और इसका यहाँ पर एक ग्रंथ है मरूज अल दबाह दहाब। मरूज अल दहाब जो है ग्रंथ है अल मसूदी का, ध्यान रखिएगा। महिपाल वन के टाइम पर ये आया था। नेक्स्ट यहाँ पर जो है जहांगीर के टाइम पर पूछता है कौन कौन आया था, तो तीन लोग जो है जहांगीर के टाइम पर आए हुए थे दरबार में, इनके आए थे हॉकिंस, थॉमस रो और विलियम फिंच जो हैं जहांगीर के दरबार में आए थे। एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट है वास्को डिगामा जो है पुर्तगाल से आया था और ये जो है कालीकट केरल यहाँ पर जो है बंदरगाह है, यहाँ पर आया था चौदह सौ अट्ठानबे में। इसका स्वागत जो है जमोरिन ने किया था। वो सब जो हम लोग है आधुनिक इतिहास में पढ़ चुके हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है डोमिंगो पेरेस जो हैं ये आए थे पुर्तगाल से और ये जो हैं विजयनगर साम्राज्य में आए थे। यहाँ पर इसके अंतर्गत तुलु वंश के राजा देवराय के टाइम पर आए थे डोमिंगोस पेरेस, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, अब कुछ अभिलेख हैं जिनसे हम लोगों के इतिहास के स्रोत मिलते हैं, उनको भी देख लेते हैं। यहाँ पर जो है सारे अभिलेख हम लोग कवर करने वाले हैं। अभिलेख यानी कि इंस्क्रिप्शन, और अभिलेख का अध्ययन जो कहलाता है एपिग्राफी होता है। और जो है इसके संरक्षण के लिए एएसआई बनाया गया है। एएसआई यानी कि archaeological survey of India. Archaeological survey of India की स्थापना 1861 में हुई थी। इसके जनक यानी कि संस्थापक अलेक्जेंडर कनिंघम हैं, ध्यान रखिएगा। और जो है सम्राट अशोक के जो यहाँ पर शिलालेख या फिर स्तंभ लेख हैं ये सबसे पुराने हैं और इनको सबसे पहले पढ़ा था जेम्स प्रिंसेप ने 1837 में, ध्यान रखिएगा। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है कि अशोक के जो अभिलेख हैं इनको सबसे पहले किसने पढ़ा था, तो ये पढ़ा था जेम्स प्रिंसेप ने, ध्यान रखिएगा। अब हम लोग जो है अभिलेख देखते हैं। हाथी गुम्फा अभिलेख जो है, हाथी गुम्फा अभिलेख कलिंग नरेश खारवेल का है और ये चेदी वंश के थे। कलिंग जो है उड़ीसा का पुराना नाम है, ध्यान रखिएगा। और ये जो है यहाँ पर भारतवर्ष का पहला उल्लेख मिलता है, मतलब कि भारत को जो है भारतवर्ष जो है हाथी गुम्फा अभिलेख में कहा गया है। और यह अभिलेख खारवेल का है जो कि चेदी वंश के हैं और ये जो है कलिंग नरेश हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है नासिक प्रशस्ति। प्रशस्ति का मतलब होता है प्रशंसा किसी की, तो जहाँ पर भी प्रशस्ति आ जाएगा मतलब कि किसी राजा की यहाँ पर प्रशंसा की गई होगी। तो यहाँ पर नासिक प्रशस्ति जो है सातवाहन वंश का है और ये जो है सातवाहन वंश के जो एक राजा थे गौतमी पुत्र सतकर्णी, उनकी माता जो है गौतम बलश्री ने जो है इसको लिखा है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है मधुबन अभिलेख जो है हर्षवर्धन का है, उत्तर प्रदेश में है और यहाँ पर जो है ग्राम दान का उल्लेख मिलता है, मतलब कि जो भूमि दान या फिर गांव दान किए जाते थे उसका उल्लेख मधुबन अभिलेख में मिलता है, हर्षवर्धन का है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है रोमनदेई अभिलेख, इंपॉर्टेंट है और ये सम्राट अशोक का है, लुम्बिनी नेपाल में स्थित है। यहाँ पर जो है कर व्यवस्था के बारे में जिक्र किया गया है रुम्मिनदेई अभिलेख में। नेक्स्ट है जूनागढ़ अभिलेख, यहाँ पर दो टाइप के हैं, जूनागढ़ गिरनार अभिलेख और जूनागढ़ भीतरी अभिलेख, तो ये ध्यान रखेंगे दो हैं। तो पहला वाला जूनागढ़ गिरनार अभिलेख जो है चंपू शैली में है और ये जो है रुद्र दामन का है, ध्यान रखिएगा। दूसरा जूनागढ़ भीतरी अभिलेख स्कंदगुप्त का है, इसमें हूणों के आक्रमण की जानकारी जो है दी गई है, ध्यान रखिएगा। भीतरी वाला स्कंदगुप्त का है, गिरनार रुद्रदामन का है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है प्रयाग प्रशस्ति, तो ये यूपी पुलिस का एग्जाम जो हुआ था अभी पिछली बार जो रद्द हो गया था, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था कि प्रयाग प्रशस्ति कहाँ पर है और ये किसका है। तो प्रयाग प्रशस्ति इलाहाबाद में है और इसको लेखक जो हैं हरिसेन हैं और इसमें जो है प्रशंसा चंद यहाँ पर समुद्रगुप्त की की गई है। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख समुद्रगुप्त का है, हरिषेण इनके लेखक हैं, इन्होंने लिखा है। मथुरा अभिलेख जो है उत्तर प्रदेश में पाया जाता है और यहाँ पर जो है हुविष्क जो है इनका है, कुषाण वंश से ये संबंधित है, ध्यान रखिएगा। नानाघाट अभिलेख जो है सातवाहन वंश का है और ये जो है नागनिका इन्होंने इनसे संबंधित है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है एरण अभिलेख। एरण अभिलेख भानुगुप्त का है और एरण अभिलेख में जो है पहली बार सती प्रथा का पहला लिखित साक्ष्य मिलता है, ध्यान रखिएगा। ऐहोल अभिलेख पुलकेशिन द्वितीय का है और इसमें हर्षवर्धन के साथ इनके संघर्ष के बारे में बताया गया है। ग्वालियर अभिलेख भोज प्रतिहार यहाँ पर इनका हो जाएगा। मास्की और गुर्जर अभिलेख सम्राट अशोक के हैं, ध्यान रखिएगा, ये भी एग्जाम में आ जाता है कि मास्की अभिलेख किसका है, तो ये अशोक का हो जाएगा। नेक्स्ट है गरुड़ स्तंभ अभिलेख। गरुड़ स्तंभ अभिलेख जो है बेसनार यहाँ पर विदिशा मध्य प्रदेश में स्थित है, ध्यान रखिएगा। और ये जो है हेलियोडोरस का अभिलेख है और गरुड़ यहाँ पर स्तंभ अभिलेख जो है भगवान विष्णु को समर्पित है और इसमें जो है भागवत धर्म का प्रमाण मिलता है, ध्यान रखिएगा। और एक नोट पॉइंट यहाँ पर है, सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है, तो ये कहलाता है न्यूमिस्मैटिक्स। न्यूमिस्मैटिक्स जो है सिक्कों का अध्ययन कहलाता है। सो I hope आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, आप लोग उसको ज्वाइन कर लें। अपने दोस्तों को भी क्लास को जरूर शेयर करें। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए। धन्यवाद, जय हिंद।